इस वीडियो में sine of A plus B और cos of A plus B का Derivation बताया जाएगा, क्योंकि इसी के हेल्प से कुछ Trigonometry formula Proof होते हैं।
हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel in and out. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं all 11 trigonometry formulas proof और Derivation, जो PART1 होने वाला है। हम इस वीडियो में sine of A plus B और cos of A plus B के Proof और Derivation देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। साइन थीटा और कॉस थीटा, यहाँ थीटा ए और बी के टर्म में है, तो इसलिए हमने इस एंगल में ए और बी जोड़ा है, ये बनाया है। और इसके Proof और Derivation के लिए ऐसे दो ट्रायंगल चाहिए, तो हमने इसे ड्रॉ कर दिया। दोनों फॉर्मूलों को Derivation के लिए एक ही फिगर से हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक ये ओरिजिन है और ये एक्स एक्सिस है। एक्स एक्सिस, इसको हम एक्स मान लेते हैं, ये एक्स एक्सिस हो गया। और इसी ओरिजिन से एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस पॉइंट तक, जो हम पी मिलेगा, ये पी मिलेगा। और इसी ओरिजिन से एक लाइन ड्रॉ करेंगे एक यूनिट का, वो क्यू होगा, वो क्यू होगा। जिन दोस्तों को साइन थीटा और कॉस थीटा के बेसिक जानकारी नहीं है तो उनके लिए बता दें कि साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस और कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस। हमें फाइंड करना, ये तो 1 है और हमें फाइंड क्या करना है, इसका परपेंडिकुलर और इसका बेस। तो बेस के लिए, परपेंडिकुलर के लिए क्या किया जाता है, एच साइन थीटा, इससे हाइपोटेनस और साइन थीटा मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ परपेंडिकुलर है तो परपेंडिकुलर के लिए हम क्या करेंगे, 1 और साइन थीटा मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ साइन थीटा आएगा। और यहाँ थीटा क्या है इस ट्रायंगल में, बी, तो यहाँ हम साइन बी लिखेंगे, यहाँ साइन बी लिखेंगे। ये तो परपेंडिकुलर निकल गया, बचा बेस इस ट्रायंगल का। बेस इसका निकालेंगे तो बेस के लिए क्या करना पड़ता है, base equal to H cos theta, यानी हाइपोटेनस और कॉस थीटा में हम मल्टीप्लाई करते हैं। और यहाँ हाइपोटेनस 1 है और कॉस थीटा, थीटा यहाँ बी है तो ये Cos B हो जाएगा, Cos B हो गया। इस ट्रायंगल का हो गया अब काम। और ये हम दूसरे ट्रायंगल में देखते हैं, इसका 1 हाइपोटेनस था जिसके यूज से हम परपेंडिकुलर और बेस निकाल लिए, और Cos B इस ट्रायंगल पी ओ एक्स का ये हाइपोटेनस है तो इसके यूज से हम ये परपेंडिकुलर और बेस निकालेंगे। तो परपेंडिकुलर के क्या किया जाता है, ये साइन थीटा, हाइपोटेनस में साइन थीटा मल्टीप्लाई करना पड़ता है। यहाँ थीटा ए है तो हम हाइपोटेनस into sine A होगा, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे। और बेस, बेस के लिए एच कॉस थीटा होता है, तो एच यहाँ Cos B है तो Cos B यहाँ लिखेंगे into cos theta cos A हो जाएगा, Cos A हो जाएगा। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा हमें, लेकिन एंगल ए और एंगल बी नहीं चाहिए, ये दोनों कंबाइंड फॉर्म में चाहिए, यानी ये पूरे कंप्लीट एंगल चाहिए। ए प्लस बी यानी ए और बी को जोड़ेंगे तो ये पूरा कंप्लीट एंगल मिलेगा। तो हमें फाइंड करना है sine of A plus B, लेकिन sine of A plus B के लिए एक राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए, तो हमें यहाँ कोई राइट एंगल ट्रायंगल ये पूरे कंप्लीट एंगल के लिए नहीं मिल रहा है। ये मिल रहा है राइट एंगल ट्रायंगल जो ए के लिए है और ये बी के लिए राइट एंगल ट्रायंगल है, लेकिन कंप्लीट एंगल के लिए नहीं है, इसलिए हम कंस्ट्रक्ट करेंगे पूरे कंप्लीट एंगल के लिए राइट एंगल ट्रायंगल, ताकि ये इससे ये निकल सके। तो देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ कंप्लीट एंगल के लिए हम एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे। यहाँ से कंस्ट्रक्ट करते हैं इस पॉइंट से क्यू से इस एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर लाइन, ये हो गया। उसके बाद हम यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, ऐसे होगा। देखिए ए लाइन और ए लाइन पैरेलल है क्योंकि इसके बीच का डिस्टेंस 90 डिग्री परपेंडिकुलर इंटरसेक्ट कर रहा है दोनों लाइन को, तो इसलिए ये दोनों पैरेलल लाइन है। और एक लाइन यहाँ ट्रांसवर्स कर रहा है, कट कर रहा है, तो इसलिए ये इसका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ए और इस एंगल का दोनों इक्वल होगा। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, एंगल ए है तो ये भी एंगल ए होगा। देखिए, और ये पूरा कंप्लीट एंगल 90 डिग्री है, तो इस छोटे से हिस्से को हम 90 माइनस ए इस एंगल को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये मिल जाएगा 90 माइनस ए, ये होगा 90 माइनस ए मिलेगा। और ये 90 है plus 90 minus A plus A angle equal to एक सौ अस्सी डिग्री, तो क्यू ए यहाँ क्या मिलेगा, ए मिल जाएगा, क्यू ए मिलेगा, इसका एंगल ए है। इसके बाद हम इस छोटे से राइट एंगल ट्रायंगल का परपेंडिकुलर और बेस निकालेंगे, तो छोटे से राइट एंगल ट्रायंगल को हम ड्रॉ करेंगे। ए हाइपोटेनस साइन बी है, हाइपोटेनस मिल गया है और एंगल यहाँ थीटा ए है, तो परपेंडिकुलर और बेस हमें निकालना होगा। जो एंगल के जस्ट अपोजिट होता है वो परपेंडिकुलर होता है, तो परपेंडिकुलर के लिए क्या किया करना पड़ता है, एच साइन थीटा। तो यहाँ एच क्या है, साइन बी, तो साइन बी इंटू और साइन थीटा, तो साइन थीटा यहाँ थीटा ए है तो यहाँ होगा sine B into sine A, ये हो जाएगा। और ये एडजेसेंट साइड है एंगल ए का, तो ये बेस हो जाएगा। तो बेस के लिए क्या करना पड़ता है, हाइपोटेनस में कॉस थीटा मल्टीप्लाई करना पड़ता है। यहाँ थीटा ए है तो बेस हो जाएगा यहाँ साइन बी इंटू क्या होगा, कॉस ए होगा। अपनी सुविधा के लिए यहाँ इस पॉइंट को हम एन मान लेते हैं, यहाँ आर मान लेते हैं। ठीक है, इसका इस बेस का value sine B into cos A आया था और इसका sine B into sine A आया था। तो हमें एक कंप्लीट राइट एंगल ट्रायंगल मिल चुका था sine of A plus B के लिए, जिसके यूज करेंगे परपेंडिकुलर ए, पूरा परपेंडिकुलर ए वाला, इसको एन माने थे हम, यहाँ एन लिख लेते हैं और ये ओरिजिन है। तो ये पूरा परपेंडिकुलर है और ये बेस है। तो यहाँ हम देखिए ये वाला लाइन पी एक्स और आर एन इक्वल है दोनों, तो इसलिए P X equal to R N हो जाएगा। तो इसलिए हमें आर एन को हम आर एन को हम cos B into sine A ले लिए और ये वाला base sine B into cos A है। तो यहाँ से हम sine of A plus B निकाल देंगे। Sine of A plus B का हमें Derivation Proof निकालना है। तो sine of A plus B के लिए परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस निकालना पड़ेगा, लेकिन यहाँ हाइपोटेनस वन है, एक यूनिट का था, और इसका परपेंडिकुलर निकालने के लिए दोनों को सम करना पड़ेगा। तो क्या होगा, sine of A plus B, sine of A plus B equal to perpendicular upon hypotenuse. तो परपेंडिकुलर के लिए ऐड करना पड़ेगा sine B into cos A plus cos B into sine A होगा अपॉन वन, हाइपोटेनस वन होगा। Sine of A plus B का यहाँ से फॉर्मूला डिराइव हो चुका है। तो सबसे पहले एंगल में थीटा में ए है, उसके बाद बी है, तो इसलिए हम अरेंज करेंगे पहले ए को और फिर उसके बाद बी। तो साइन बी है और कॉस ए है, तो सबसे पहले और इसमें कॉस बी है इंटू साइन ए है, तो साइन ए पहले हम लिखेंगे साइन ए, इसके बाद ए लिखेंगे cos B plus sine B, cos B के बाद कॉस ए आएगा, cos A into sine B. तो यहाँ से sine of A plus B का फॉर्मूला प्रूफ हो चुका है, डिराइव हो चुका है। तो अब चलते हैं cos of A plus B का फॉर्मूला डिराइव करेंगे, उसका प्रूफ निकालेंगे इसी फिगर से। अब हम cos of A plus B का निकालेंगे, मतलब कि complete angle cos of A plus B निकालेंगे। तो उसके लिए हमें क्या जरूरत पड़ेगा, बेस और हाइपोटेनस। बेस ए वाला ओ एन, यानी ओ एन यहाँ से यहाँ तक बेस चाहिए और हाइपोटेनस तो वन है पहले से ही। इसके लिए हम लेकिन ध्यान दीजिएगा कि ये cos B into cos A O N नहीं है बल्कि ओ एक्स है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ओ एक्स में एन एक्स घटा देना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट कर देना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा कि ये रेक्टेंगल है तो ये इसका अपोजिट साइड इक्वल होता है, तो इसका हम पहले निकाल चुके हैं। इसका वैल्यू था sine B into sine A. ये कहाँ से आया था, ये एंगल ए था, एंगल ए, और इसका अपोजिट साइड परपेंडिकुलर होता है, तो इसके परपेंडिकुलर निकालने के लिए हमें एच साइन थीटा मल्टीप्लाई करना पड़ता है। यहाँ हाइपोटेनस साइन बी था और साइन थीटा यहाँ ए हो गया, साइन ऑफ ए हो गया। यहाँ एन एक्स और आर पी इक्वल है तो एन एक्स का भी वैल्यू होगा sine B into sine A, इसका वैल्यू हो गया। हमें क्या पता करना है, ओ एन फाइंड करना है। तो ओ एन के लिए ये पूरे कॉस ओ एक्स में हमें एन एक्स सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो चलिए हमें cos of A plus B find करना, ये हमें फाइंड करना है। इसके लिए बेस अपॉन हाइपोटेनस होता है, तो बेस के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें ये एन एक्स सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। Cos B into cos A minus sine B into sine A upon hypotenuse one है, तो यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है, वन होकर फिर यही आ जाएगा न्यूमरेटर, तो इसका ए हो गया। फिर इसको हम अरेंज कर देते हैं क्योंकि थीटा में पहले ए है उसके बाद बी है, cos of A plus B, तो यहाँ Cos A लिखेंगे, cos B minus sine A sine B. तो एक ही फिगर से sine of A plus B और cos of A plus B का प्रूफ निकल चुका है, derivation निकल चुका है। अगर ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगा या यूजफुल लगा तो हमारे चैनल In and Out को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे ही वीडियो सीरीज लाते रहेंगे आपके लिए और इस सीरीज को जारी रखेंगे। Thanks for watching.